अस्सलाम वालेकुम जी, Abeera Ahmed food secret में आप सबका वेलकम है। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो जी आज मैं आपके साथ बिना पालक के पकौड़े बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी और सिंपल सा झटपट बनने वाले lal sharbat की रेसिपी। तो कभी कभी ऐसा होता है कि जी पालक अवेलेबल नहीं होती तो फिर भी हमने पकौड़े तो जी बनाने हैं, तो कोई चीज़ ना हो तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि हमने वो चीज़ बनानी नहीं है। तो जी आज मैं आपके साथ बिना पालक सिर्फ दो चीज़ें हम डालेंगे और हमारे बहुत अच्छे से पकौड़े रेडी हो जाएंगे। तो जी मैंने अपने आलू जो हैं वो अच्छे से देख सकते हैं आप कद्दूकश की मदद से उनको बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो ये छुरी की मदद से भी कट सकते हैं, उनको अब बारीक बारीक आपने कट कर लेना है। और फिर जी हमने क्रिस्पी फ्राई लिया है, आराम से जी मिल जाता है किसी भी शॉप से। तो इसके हमने दो से तीन टेबल स्पून ऐड करने हैं और फिर इनको अपने हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर देना है। तो जब तक जी मैं मिक्स करती हूँ, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर नए हैं तो जी मेरे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो जी हमने इसमें धनिया चॉप किया हुआ डाल दिया और हरी मिर्चें और तीन टेबल स्पून हमने बेसन ऐड कर दिया और फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने पानी इसमें ज़्यादा भी ऐड नहीं किया है क्योंकि आपको पता है आलू जो हैं वो थोड़ा सा अपना पानी छोड़ते हैं, तो जी उसी में अच्छे से हमारी कंबाइन वेल हो जाएगी सारा कुछ। तो अब हम जी ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और फिर अपने जी पकौड़ों की फॉर्म में इनको अपने हाथों की मदद से ही मैंने अपने फ्राइंग पैन में ऐड कर दिया है। और फिर जी जब एक साइड अच्छे से पक जाएगी तो फिर हमने उसकी साइड चेंज कर देनी है और जब अच्छे से गोल्डन से ब्राउन हो जाएंगे तो हमने जी निकाल लेने हैं अपने। हमारे झटपट सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स हमने इसमें ऐड किए हैं और हमारे जी पकौड़े रेडी हो गए हैं कम खर्च में। और अगर आप चाहें तो आपने थोड़े से चटपटे बनाने हैं तो आप इसमें नमक मिर्च ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, वरना ऐसे ही ये बिल्कुल हल्के से, ज़्यादा इसमें मिर्चें नहीं हैं बच्चों के तो ये बहुत ही फेवरेट बनेंगे तो वो लाजमी खाएंगे। तो पकौड़े हमारे रेडी हो गए हैं। तो जी झटपट सा शरबत बना लेते हैं। शरबत बनाने के लिए जी मैंने पानी में चीनी डाल के रख दी थी ताकि चीनी डिज़ोल्व हो जाए। और फिर ये दो हमने अपने लेमन जूस निकाल के रखा था आइस क्यूब की फॉर्म में, उनको जमा लिया था, वो मैंने ऐड कर दिए हैं। और नमक हाफ़ टेबल स्पून ऐड किया और इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमारे आइस क्यूब बर्फ़ के हैं वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और फिर जी हमने तुख़ मलंगा भिगो के रखा हुआ था, वो भी अच्छे से फूल गया था, वो भी ऐड कर दिया है। और फिर जी lal sharbat मिक्स करेंगे और झटपट जी हमारा जो शरबत लाल है वो रेडी हो गया है। तो इसको अपने गिलासों में निकालें और जो ठंडा ठंडा पेश करें। तो हमारे जी आज की अफ्तार जो थी, यानी कि पंद्रह शुबान की मैंने अफ्तार बनाई थी, वो रेडी हो गई है। तो आप भी अपने रमज़ान को जी झटपट बनाएं, सारी चीज़ें बना के रख लें तो आपके लिए भी आसानी होगी। तो माशाल्लाह से जी ये हमारे पकौड़े भी बहुत अच्छे से रेडी हो गए हैं, बहुत क्रिस्पी बने थे। तो इंशाल्लाह जी आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक आपने अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है और दुआओं में सबको याद रखना है। तो जी अल्लाह हाफिज़।